भगवान शिव के बारे में ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिव त्रिलोक के आदि और अंत के देवता है, जिनके आगे दुनिया की सभी शक्तियां असफल हो जाती है। लेकिन क्या आपको मालूम है कि आखिर भगवान शिव का जन्म कैसे हुआ था? उनकी माता कौन थी? उनके पिता का क्या नाम था? उन्होंने किससे शिक्षा प्राप्त की और किस किस को शिक्षा का दान किया था? और सबसे बड़ी बात दोस्तों कि भगवान शिव का लकी नंबर कौन सा है, जिस नंबर का इस्तेमाल करके आप भी भगवान के सच्चे भक्त बन सकते हैं। अगर नहीं जानते हैं ये सब कुछ तो बने रहिए इस वीडियो में, क्योंकि इस वीडियो में आपके इन सारे क्वेश्चन का जवाब मिल जाएगा। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, एंड तक जरूर देखना। ऐसे हजारों साल पहले भगवान शिव के जन्म से जुड़ी एक कहानी शिव पुराण की एक लोकप्रिय कथा के बारे में बताने वाले हैं। शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव को स्वयंभू माना जाता है, जिसका मतलब होता है कि भगवान शिव का जन्म स्वयं ही हुआ था। यानी इससे ये बात साफ हो जाती है कि ना ही भगवान शिव की कोई माता थी और ना ही उनके कोई पिता थे। इसी कारण से भगवान शिव पांच तत्वों से भी परे हैं, जिनके कारण इन्हें मृत्यु का कभी भी भय नहीं होता और इनकी मृत्यु कभी हो नहीं सकती। पर अब बात करते हैं विष्णु पुराण में बताई भगवान शिव के जन्म के बारे में एक और कहानी के बारे में। विष्णु पुराण में बताया गया है कि भगवान शिव के माथे से निकलने वाले तेज के कारण भगवान शिव की उत्पत्ति हुई और उनके नाभि से निकलने वाले तेज कमल पर विराजमान ब्रह्मा का जन्म हुआ था। मगर दूसरी ओर भगवान शिव के जन्म के बारे में शिव पुराण में यह भी बताया गया है कि एक बार की बात है जब भगवान शिव अपने घुटने को मल रहे थे और उनके घुटने से निकलने वाले मैल से भगवान विष्णु का जन्म हुआ। पर अगर ऐसा हुआ तो विष्णु पुराण और शिव पुराण एक दूसरे से बिल्कुल अलग है। इस कथा के अलावा भगवान शिव के जन्म की एक और पौराणिक कथा काफी ज्यादा पॉपुलर है, जिसमें शायद आपने बुजुर्गों से सुना भी होगा। अगर नहीं सुना होगा तो जानकारी के लिए आपको बता दें कि एक बार की बात है जब भगवान विष्णु और परम ब्रह्मा जी के बीच में एक बहस छिड़ गई। आखिर सबसे महान इंसान कौन है, सबसे महान कौन है? जब भगवान विष्णु और भगवान ब्रह्मा इस बात को लेकर के बहस कर रहे थे तो एक जलते हुए खंभे के रूप में महादेव उनके बीच में आए और दोनों ने और दोनों इस रहस्य को समझ नहीं पाए। तभी अचानक से एक आवाज आई जिसमें यह कहा गया कि जो भी इस खंभे के दूसरी छोर को ढूंढ लेगा वही सबसे महान कहलाएगा। ऐसा सुनते ही ब्रह्मा जी ने एक पक्षी का रूप लिया और खंभे के ऊपरी हिस्सा को ढूंढने निकल गए। वही विष्णु जी ने वह बारह का रूप लिया और खंभे के अंत ढूंढने के लिए निकल गए। बहुत देर खोजने के बाद भी किसी से खंभे का छोर नहीं मिला। दोनों हार मानकर वापस आ गए। जिसके बाद भगवान शिव ने अपने असली रूप में आए और फिर भगवान ब्रह्मा विष्णु जी ने यह मान लिया कि महादेव ही सबसे महान है और शक्तिशाली हैं और इनसे बड़ी शक्ति दुनिया में कोई भी नहीं है। क्या आपको पता है कि भगवान शिव से शिक्षा किसने प्राप्त की थी और उनके गुरु कौन थे? हम जानते हैं कि शायद इसका जवाब आपको किसी न किसी से पता होगा, पर जिसे नहीं पता उनको बता दें कि भगवान शिव स्वयं इस संसार में के गुरु माने जाते हैं, जिन्हें इस संसार में गुरु शिष्य की परंपरा का शुरुआत किया था। लेकिन अगर सवाल आता है कि आखिर भगवान शिव के किसके गुरु थे, तो आपको ये जरूर जान लेना चाहिए। हिंदू धर्म ग्रंथ के हिसाब से ब्रह्मा जी और शिव जी इस संसार के सबसे पहले गुरु थे, जिन्होंने गुरु शिष्य की इस सृष्टि की शुरुआत की थी। जहां भगवान ब्रह्मा ने मानस पुत्रों को शिक्षा प्रदान की थी, वहीं भगवान शिव ने अपना ज्ञान केवल अपने सात शिष्यों को दिया था। यानी भगवान शिव सात शिष्यों के गुरु थे और वे जिन शिष्यों के गुरु थे, आज इस समय सप्तऋषियों का दर्जा उन्हें प्राप्त है। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर भगवान शिव का सबसे फेवरेट नंबर क्या है, कौन सा नंबर है जिससे आपको भी मुक्ति मिल जाएगी। तो दोस्तों, जैसे कि महादेव की तीन आंखें हैं, उनके हथियार के त्रिशूल में तीन पॉइंट्स मौजूद हैं, उनके माथे पर लगा हुआ तिलक त्रिनुपुर तिलक, भगवान शिव की पसंदीदा बेलपत्र में भी तीन पत्तियां हैं, भगवान से जुड़ा हुआ तीन अक्षर के में दिखने वाला नाम ओम, और यहाँ तक कि त्रिमूर्तियों में भी भगवान शिव तीसरे नंबर पर आते हैं। पहले ब्रह्मा, विष्णु और तीसरे नंबर पर महेश यानी शिव। भगवान शिव को ही आदि योगी भी कहते हैं, क्योंकि उन्होंने ही सबसे पहले योग और तपस्या की शुरुआत की थी। भगवान शिव को ब्लैक होल से भी जोड़कर देखा जाता है, क्योंकि साइंटिफिक ब्लैक होल के बारे में सारे वेदों में भगवान शिव के गुणों को से मैच करता है। भगवान शिव के पंद्रह दिन हैं, जिनमें से ईशांत, दक्ष, अगभाव और सब हो जाते हैं, और इसी कारण शिव को संचालन भी कहते हैं। वैसे शिव का ब्लैक होल रिलेशन के बारे में आगे हम वीडियो में बताएंगे, लेकिन अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कमेंट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा इसी तरह की शानदार वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए।